फ्रेंड्स, विजिटिंग कार्ड बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक शीट ओपन करनी है। विजिटिंग कार्ड की शीट का साइज़ 2.3 होता है, तो हम कंट्रोल एन प्रेस करेंगे कीबोर्ड से और यहाँ पे सिलेक्ट करके प्रीसेट साइज़ पे यहाँ से टू बाई थ्री की हम एक शीट लेंगे। ये इंच में रहेगी और रेजोल्यूशन 300 और फिर यहाँ ओके कर देना है। अब इस शीट को हम रोटेट करेंगे, यहाँ से इमेज पे जाके और रोटेट कन्वर्स पे जाके 90 डिग्री पे इसको इस तरह से रोटेट कर देना है। अब फ्रेंड्स, हमें शीट के चारों तरफ इसमें गाइडलाइन लगा लेनी है। उसके लिए हम कंट्रोल आर प्रेस करेंगे। यहाँ से ऊपर माउस को ले जाके और माउस को दबा के इस तरह से एक लाइन लेके आनी है और फिर से हमें ऊपर से इस तरह से या नीचे एक लाइन लगानी है और फिर यहाँ इस तरफ से लेफ्ट की तरफ से पकड़ के इस तरह से यहाँ पे एक लाइन रख देनी है और फिर यहाँ से पकड़ के इस तरफ एक लाइन ऐसे रख देनी है। ये हमारे बाहर का एरिया है। अब जो डिजाइनिंग करेंगे हम वो इस लाइनों के अंदर अंदर हमें डिजाइनिंग करनी है कार्ड के लिए। इसको हम रूलर को बंद करेंगे, कंट्रोल आर फिर से दबाएंगे तो ये बंद हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको शेप तैयार करनी है, शेप में डिज़ाइन बनाना आपने, तो आप यहाँ पे जाएंगे रेक्टेंगल टूल, यहाँ से आप कस्टम शेप टूल पे जाएंगे और फ्रेंड्स फिर यहाँ शेप पे, यहाँ इस प्ले के निशान पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपकी बहुत सारी शेप इस तरह से आ जाएगी। अगर आपके फोटोशॉप में शेप कम दिखाई दे तो आपको उसके लिए करना क्या है, यहाँ डबल तीर के निशान पे क्लिक करना है और यहाँ से ऑल पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपेंड पे क्लिक कर देना है। तो आपकी जितनी भी शेप है फोटोशॉप में वो सब इसमें नज़र आने लग जाएगी। उसके बाद आप कोई भी शेप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, जो भी शेप आपको अच्छी लगे उस शेप को आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। फ्रेंड्स, जैसे मैंने ये शेप ले ली है और फिर हम यहाँ पे अगर हम यहाँ बीच में क्लिक रखेंगे तो इस ये हमारी इस तरह से शेप तैयार होगी। और अगर हम यहाँ शेप पे क्लिक करेंगे ऊपर तो हमारी ये कलराइज शेप ऑटोमेटिक तैयार हो जाएगी। जैसे मैं इसमें कलर कोई चेंज कर लेता हूँ, मैंने ये कलर रख लिया है और यहाँ से इसको मैं इस तरह से यहाँ पे रखूँगा इस शेप को। ये मैंने शेप रख ली है और इसको कंट्रोल इंटर प्रेस करेंगे और कंट्रोल डी करेंगे तो ये हमारी शेप तैयार हो चुकी है। अब इसको हम डिज़ाइन बनाने के लिए हमें यहाँ जाना है लेयर में। यहाँ से हम लेयर स्टाइल में जाएंगे या ब्लेंडिंग ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे हम बेवल एंड एम्बोज पे क्लिक करेंगे। तो ये हमारी इस तरह से डिज़ाइन बन जाएगा शेप का और यहाँ से हम इसका साइज़ भी कम ज़्यादा इस तरह से कर सकते हैं। यहाँ से हम इस तरह से इसके साइज़ को कम ज़्यादा रख सकते हैं। आप जैसा इसमें डिज़ाइन भरना चाहे वैसा यहाँ से डिज़ाइन करेंगे। जैसे मैंने ये डिज़ाइन रख लिया है। अब इस पर थोड़ी शेडो दिखाने के लिए यहाँ ड्रॉप पे क्लिक करेंगे, ड्रॉप शेडो पे, और ऊपर मल्टीप्लाई की जगह नॉर्मल रखेंगे और यहाँ से हम इसको फुल हंड्रेड पे करेंगे ओपेसिटी को और डिस्टेंस हम थोड़ा बढ़ाएंगे और इसका इस तरह से शेडो थोड़ी साइज़ बढ़ाएंगे, शेडो का डिस्टेंस कम रखेंगे, स्प्रेड भी हम इस तरह से कम ज़्यादा कर सकते हैं और फिर यहाँ ओके पे क्लिक कर देना। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप कोई भी मतलब शेप अपनी तैयार कर सकते हैं। जिस शेप में आपको अपना विजिटिंग कार्ड तैयार करना है उसी तरह की आप शेप यहाँ पे तैयार कर सकते हैं। तो शेप बनाने का सबसे बहुत ही आसान तरीका है ये। इस तरह से फोटोशॉप में शेप तैयार की जाती है, लेकिन मैं बिना शेप के विजिटिंग कार्ड तैयार करके दिखाता हूँ। मैं इसको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। अब फ्रेंड्स जैसे मेरे पास एक बैकग्राउंड है, सबसे पहले हम बैकग्राउंड लगाएंगे इस पर। मैं इस बैकग्राउंड को माउस से पकड़ के इस पर लेके आता हूँ और फ़ोटो को बड़ा कर लेते हैं। कंट्रोल टी करेंगे, कंट्रोल माइनस से फ़ोटो को बैक करेंगे और शिफ्ट दबा के हम इस बैकग्राउंड को छोटा करेंगे इस तरह से और यहाँ से माउस से पकड़ के इस तरफ लेके आएंगे। तो ये हमारी बैकग्राउंड इसमें सेट हो चुकी है। जैसे मेरा फोटोशॉप का काम है तो मैं सबसे पहले यहाँ पे एक कैमरा रखता हूँ जिसकी इमेज मैं फोटोशॉप में ओपन कर चुका हूँ। जैसे मेरे पास ये कैमरा है तो इसको मैं यहाँ पे इस तरह से लेके आऊँगा। आप जिस भी तरह का विजिटिंग कार्ड तैयार करें उसी तरह की आप इमेज को यहाँ पे रख सकते हैं इस तरह से, और शिफ्ट दबा के छोटा करेंगे इस तरह से। इस तरह से छोटा बड़ा करके आपको अपनी इमेज को इस तरह से सेट कर लेना है। इसके बाद हम यहाँ पे शॉप का नाम रखेंगे। तो हमें करना क्या है, यहाँ से टाइप टूल लेना है और कलर यहाँ से चेंज करेंगे। मैं इसमें वाइट कलर रखता हूँ और ओके करेंगे और फिर यहाँ पे माउस से एक बार क्लिक करना है। अब जैसे ये इसका साइज़ बड़ा है तो यहाँ से हम इसका टाइप का साइज़ कम करेंगे। जैसे मैं इसमें 48 करता हूँ और अब यहाँ पे टाइप करेंगे और कंट्रोल टी से हम इसको इस तरह से यहाँ पे लेके आएंगे और छोटा करेंगे इस तरह से, और फिर से टाइप टूल लेके और यहाँ से हम इसके फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे एक बार क्लिक करना है और फिर कीबोर्ड के एरो बटन से इस तरह से हम फॉन्ट चेंज कर सकते हैं इसके। आप जिस फॉन्ट में रखना चाहे वो फॉन्ट यहाँ से इस तरह से सिलेक्ट कर सकते हैं।
पहले फ़ॉन्ट को सिलेक्ट कर लेंगे। फ्रेंड्स, जैसे मैंने ये फ़ॉन्ट को सिलेक्ट कर लिया है, अब थोड़ा ये फ़ॉन्ट हमारा कम नज़र आ रहा है, तो हमें करना क्या है, टाइप टूल लेके और यहाँ पे रेगुलर है, इसको हम सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे बोल्ड पे इसको ओके करेंगे। तो ये फ़ॉन्ट हमारा इस तरह से बड़ा हो जाएगा थोड़ा, और इसको हम थोड़ा सा डिज़ाइन करेंगे। यहाँ पे टाइप टूल लेके फिर से, और यहाँ ऊपर टी पे क्लिक करके और यहाँ पे स्टाइल पे क्लिक करके यहाँ इसको थोड़ा सा डिज़ाइन रखेंगे थोड़ा। ये काफ़ी ज़्यादा हो गया है फिफ्टी परसेंट, लेकिन कम रखेंगे इसको। तो यहाँ से इस तरह से फ़ॉन्ट के स्टाइल आप चेंज कर सकते हैं और ओके करेंगे। लेकिन फ्रेंड्स ये अच्छा नहीं लग रहा है आपको, मैंने ये दिखाने के लिए स्टाइल चेंज कैसे करते हैं ये दिखाया। मैं इसको बैक करता हूँ और अब हमें करना क्या है, इसकी एक कॉपी कर लेनी है कंट्रोल जे से और नीचे लेके आना है और इसको कंट्रोल टी से छोटा करना है। ये तो जैसे ऊपर हमारी शॉप का नाम हो गया और नीचे हम लिखेंगे इस पर फ्रेंड्स इस तरह से नाम लिख के और फिर इसमें हम एक कलर डालेंगे। यहाँ से पेंट बुकेट टूल लेंगे और कलर यहाँ पे इस तरह से सेट करेंगे, यहाँ एक इसमें और एक इसमें, ताकि ये हमारा थोड़ा अच्छा लगे। तो इस तरह से हम नाम लिखेंगे। अब फ्रेंड्स इसको हम थोड़ा नीचे करेंगे इस तरह से और यहाँ से इसकी एक कॉपी करके ऊपर करेंगे इसको यहाँ पे इस तरह से, और यहाँ नाम लिखेंगे अपना, जैसे मैं अपना नाम लिख लेता हूँ। और यहाँ पे नाम लिख के कंट्रोल टी से इसको छोटा करेंगे और यहाँ ऊपर कोने में रखेंगे यहाँ पे। और अब इसके आगे हम अपना मोबाइल नंबर लिखेंगे, जैसे इसी की कॉपी कर लेता हूँ मैं और यहाँ पे इस पर बैक करके शुरू में हम एम ओ बी और इस तरह से डॉट लगाएंगे और यहाँ पे आगे इस तरह से हम नंबर लिखेंगे। अगर आपके व्हाट्सअप नंबर है तो आप व्हाट्सअप का आइकॉन भी लगा सकते हैं। इस तरह से ये मेरे पास एक आइकन है व्हाट्सअप का, और यहाँ पे हम इस तरह से व्हाट्सअप आइकन लगा के इसको थोड़ा आगे करेंगे इस तरह से, और इसको यहाँ पे इस तरह से सेट करेंगे और मोबाइल को आप यहाँ से कट करेंगे। तो इस तरह से आप अपना नंबर ऐड करेंगे यहाँ पे, यहाँ इस तरह से ऐड करेंगे। और एड्रेस देने के लिए आपको नीचे यहाँ पे आप अपना एड्रेस डालेंगे, जो भी आपकी शॉप का एड्रेस है, जहाँ पे आपने अपनी शॉप कर रखी है वहाँ का आप नीचे इसी तरह एड्रेस डालेंगे और आपका विजिटिंग कार्ड बनकर रेडी हो जाएगा। तो मैं एक बार इसमें एड्रेस वगैरह डाल लेता हूँ पहले, ताकि वीडियो लंबी ना बने। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप अपना नीचे एड्रेस डाल के और अपना विजिटिंग कार्ड बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं। तो I hope video आपको पसंद आई होगी, तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। मैंने ये एड्रेस कुछ डमी टाइप में आपको डाल के दिखाया है। आप अपना ओरिजिनल एड्रेस इस तरह से यहाँ पे डाल सकते हैं।